प्रश्न दो, आकृति देखकर खाली स्थानों को भरें। तो क में है आर बिंदु कोण ए ओ बी के, तो यहाँ पे देखिए कोण ए ओ बी, ये ओ है, यहाँ पे गलती से बी दे दिया है, ए ओ बी कोण ए ओ बी, यहाँ पे ओ होगा, ठीक है। तो कोण ए ओ बी, तो आर बिंदु, आर बिंदु कोण ए ओ बी के, तो कोण ए ओ बी के देखिए बाहर है, अगर इस तरफ रहता तो भीतरी लिखते, ठीक है। तो आर बिंदु कहाँ है, बाहर है, इस ये कोण के बाहर है, तो ए ओ बी के कोण के अंदर कौन कौन है, तो टी है और पी है, आर क्या है, बाहर है, ए ओ बी ये हो गया कोण, तो आर बिंदु कोण ए ओ बी के, तो ए ओ बी के बाहर भाग में है, तो यहाँ पे लिखेंगे बाहरी, तो आर बिंदु कोण ए ओ बी के बाहरी बाहरी भाग में है, ठीक है। पी बिंदु कोण ए ओ बी के, तो पी बिंदु देखिए पी बिंदु अंदर है, इस कोण के अंदर है, तो कोण ए ओ बी के, तो पी बिंदु कोण ए ओ बी के, तो पी बिंदु यहाँ पे है, तो ए ओ बी के अंदर है यानी भीतरी, यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो पी बिंदु कोण ए ओ बी के भीतरी भाग में है। ई बिंदु कोण ए ओ बी की भुजा पर, तो ई बिंदु, ई बिंदु यहाँ पे है, कोण ए ओ बी यानी ये कोण ए ओ बी की भुजा पे, ठीक है, ई बिंदु है, तो ई बिंदु कोण ए ओ बी की भुजा पर अवस्थित है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे भरेंगे तो ई बिंदु कोण ए ओ बी की भुजा पर अवस्थित है। यहाँ पे क्या भरेंगे, अवस्थित। तो यहाँ पे जगह कम था इसलिए इस तरफ हम यहाँ पे लिख दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या भरेंगे, अवस्थित। तो ई बिंदु कोण ए ओ बी की भुजा पर, तो ई बिंदु कहाँ पे है, देखिए भुजा पे है, कोण ए ओ बी के भुजा पे है ई बिंदु, तो ई बिंदु कोण ए ओ बी की भुजा पर अवस्थित है। टी बिंदु कोण ए ओ बी के, टी बिंदु, टी बिंदु देखिए कहाँ है, अंदर है, तो कोण ए ओ बी के अंदर है टी बिंदु, तो टी बिंदु कोण ए ओ बी के भीतरी भीतरी भाग में है। टी कहाँ है? अंदर यानी भीतरी भाग में है। अड़ा में है ओ बी कोण ए ओ बी की एक, ओ बी कोण ए ओ बी की एक, तो ओ बी, तो ए ओ बी कोण ए ओ बी की, ओ बी क्या है? भुजा है। देखिए ओ बी कोण ए ओ बी की एक भुजा है, तो ओ बी कोण ए ओ बी की एक भुजा है। ओ ए कोण ए ओ बी की एक, ओ ए, ओ ए, तो ओ ए कोण ए ओ बी की एक भुजा है। ओ ए, तो कोण ए ओ बी की एक क्या है? भुजा है, तो ओ ए कोण ए ओ बी की एक भुजा है। तो कोण ए ओ बी की दो भुजा है, देखिए ओ ए और ओ बी, तो ओ बी कोण ए ओ बी की एक भुजा है, ओ ए कोण ए ओ बी की एक भुजा है। तो इस तरह से इसको भर लेंगे। प्रश्न तीन, आकृति देखकर बताएं कि कोण ए ओ बी तथा कोण डी ओ सी में कौन बड़ी है। तो कोण ए ओ बी, देखिए ए यहाँ पे ए है, ओ बी यानी ये पूरा ये बड़ा वाला कोण, ठीक है, कोण ए ओ बी तथा कोण डी ओ सी, तो डी ओ सी ये कोण देखिए छोटा वाला डी ओ सी यानी ये वाला कोण, और कोण ए ओ बी, ए ओ बी यानी ये पूरा बड़ा वाला कोण, ठीक है। तो डी ओ सी में कौन बड़ी है? तो कोण ए ओ बी बड़ा होगा। तो लिखेंगे क का उत्तर, इसका उत्तर लिखेंगे कोण ए ओ बी, इसका उत्तर होगा कोण ए ओ बी। तो कोण ए ओ बी तथा कोण डी ओ सी में कौन बड़ी है? क में ये देखिए क का आकृति है, तो कोण ए ओ बी और कोण डी ओ सी, तो देखिए डी ओ सी ये छोटा वाला कोण हो गया, डी ओ सी ये छोटा वाला कोण, ठीक है, और ए ओ बी, तो ए ओ बी ये बड़ा वाला कोण, तो कौन बड़ा है? तो कोण ए ओ बी बड़ा है। अब इसमें देख लेते हैं ख में, तो कोण ए ओ बी, ए ओ बी यानी ये पूरा बड़ा वाला कोण, ये पूरा हो गया, देखिए ए ओ बी यानी ये पूरा कोण बड़ा वाला, और कोण D O C, D O C यानी ये छोटा वाला कोण, बीच बीच में जो दो है डी ओ सी, तो कौन बड़ा है? तो कोण ए ओ बी बड़ा होगा, क्योंकि ये देखिए इस कोण ए ओ बी के अंदर आ रहा है कोण डी ओ सी, कोण ए ओ बी के अंदर आ रहा है कोण डी ओ सी, तो कोण ए ओ बी बड़ा होगा, तो इसका भी उत्तर होगा कोण ए ओ बी। ख में भी उत्तर क्या होगा? कोण ए ओ बी।
ग, तो ग में है कोण ए ओ बी बड़ा है कि कोण डी ओ सी, तो देख लेते हैं। तो कोण ए ओ बी, देखिए ए ओ बी यानी ये वाला कोण ए ओ बी और D O C, D O C, तो देखिए कोण ए ओ बी और कोण डी ओ सी, तो डी ओ सी के अंदर है कोण ए ओ बी, देखिए कोण ए ओ बी यहाँ तक ही है, और कोण डी ओ सी यानी ये पूरा है बड़ा वाला कोण, तो कोण डी ओ सी बड़ा है, तो इसका उत्तर होगा कोण डी ओ सी। तो क में लिखेंगे कोण ए ओ बी बड़ा है डी ओ सी से, ख में लिखेंगे कोण ए ओ बी बड़ा है डी ओ कोण डी ओ सी से, और ग में लिखेंगे कोण डी ओ सी बड़ा है कोण ए ओ बी से। तो इसका उत्तर होगा क में कोण ए ओ बी, ख में होगा कोण ए ओ बी और ग में होगा कोण डी ओ सी। तो जो बड़ा है तीनों में उसको लिख देना है। तो कोण ए ओ बी और कोण डी ओ सी में कौन बड़ा है, तो इसमें ए ओ बी, कोण ए ओ बी, इसमें भी कोण ए ओ बी और इसमें कोण डी ओ सी। प्रश्न चार, चांदा की मदद से बताएं कि निम्नलिखित में कौन सा कोण न्यून कोण, अधिक कोण और समकोण है। तो चांदा की मदद से बताना है कि निम्नलिखित में कौन सा कोण न्यून कोण, अधिक कोण और समकोण है। तो पहले देख लेते हैं कि न्यून कोण, अधिक कोण और समकोण क्या होता है। तो समकोण, एक समकोण वह कोण है जिसकी माप 90 डिग्री होता है, यानी 90 डिग्री कोण को क्या कहते हैं, समकोण। न्यून कोण, जिस कोण की माप 90 डिग्री से कम होती है उसे न्यून कोण कहते हैं। तो 90 डिग्री से कम जो कोण है उसको क्या कहेंगे, न्यून कोण। यानी 90 डिग्री से कम में 80 डिग्री, 70 डिग्री, 60 डिग्री कुछ भी आ जाएगा, 90 से कम होगा बस। अधिक कोण, जिस कोण की माप 90 से अधिक होती है तथा 180 डिग्री से कम होती है उसे अधिक कोण कहते हैं। यानी 90 से अधिक और 180 से कम को क्या कहते हैं, अधिक कोण। ठीक है, तो अधिक कोण इस तरह से रहेगा, 90 से ज़्यादा और 180 से कम। तो प्रश्न में क्या कह रहा है कि चांदा की मदद से, तो चांदा की मदद से बताना है। तो देखिए एक चांद लेंगे, ठीक है, और कोण ए ओ बी को नापेंगे। तो कोण ए ओ बी कितना होगा, तो देखिए चांद का जो ये बीच वाला जो है, यहाँ पे देखिए पेंसिल से जो हम बता रहे हैं, तो ये रखेंगे एकदम बिल्कुल यहाँ पे जहाँ पे दोनों रेखा निकल रहा है जिस बिंदु से, तो वहाँ पे रखेंगे ये वाला देखिए, और ये जो रेखा है चांद का ये नीचे वाला, ठीक है, ये 180 जो लिखा हुआ है और शून्य, इस पे ये नीचे वाला जो होगा आधार होगा, इस पे होगा। देखिए इस तरह से बिल्कुल इसको रखेंगे।
तो ये देखिए दूसरा रेखा जो है चालीस, देखिए शून्य है यहाँ पे, तो शून्य दस बीस तीस चालीस, चालीस पे आ रहा है। ये जो देखिए ये जो है वो कहाँ पे आ रहा है, चालीस पे, शून्य है यहाँ पे, शून्य दस बीस तीस चालीस, ठीक है। तो जब जो जो नीचे नीचे वाला जो रेखा है इस तरफ का तीर, इधर का तीर हो तो शून्य से यहाँ से स्टार्ट करेंगे, शून्य दस बीस तीस चालीस, तो यानी चालीस डिग्री का कोण है। तो ये कितना डिग्री का कोण है, चालीस डिग्री, ठीक है, ये चालीस डिग्री का कोण है। तो चालीस डिग्री नब्बे से कम है, तो नब्बे डिग्री से कम जो भी कोण है उसको क्या कहेंगे, न्यून कोण। तो क का उत्तर हो जाएगा न्यून कोण। इसका उत्तर क्या होगा, न्यून कोण। इसका उत्तर हो जाएगा न्यून कोण क में। ख में देखिए, तो ख में इस तरह से चांद रखेंगे, तो ये देखिए नब्बे डिग्री पे आ रहा है पूरा। यहाँ से शुरू करेंगे, शून्य दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे, नब्बे पे आ रहा है, बिल्कुल सीधा है। तो ये हो गया समकोण। तो नब्बे डिग्री के कोण को, ये नब्बे डिग्री है, इसको क्या कहते हैं, समकोण। तो इसको लिख देंगे समकोण, इसको क्या कहेंगे, समकोण। तो इसका उत्तर होगा समकोण ग में। तो अब ग में देखिए, अब ये इस तरह इस तरफ का तीर है, देखिए बाकी ये सब का इस तरफ का तीर था, अब तो इस तरफ का तीर है तो इस तरह रखेंगे चांद को। देखिए ये बिंदु जो है, ये बीच वाला जो भाग है वो दोनों जहाँ पे मिल रहा है रेखा वहाँ पे रखेंगे। और तीर का इशारा किधर है, तीर का इशारा इस तरफ है, ठीक है। तो तीर का इशारा इस तरफ है, तो यहाँ से शून्य से स्टार्ट करेंगे, शून्य दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ एक सौ दस एक सौ बीस, एक सौ बीस और एक सौ तीस के बीच में है तो एक सौ पच्चीस हुआ। तो जिस तरफ तीर का इशारा होगा, तो जैसे इधर देखिए तीर का इशारा इस तरफ है, ठीक है, तो यहाँ से शून्य से स्टार्ट करेंगे, यानी नीचे जो जिस पे हम चांद रख रहे हैं उसका तीर का इशारा इस तरफ है, तो शून्य से स्टार्ट करेंगे यहाँ से, शून्य दस बीस तीस चालीस ऐसे करके देखिए कहाँ पे आ रहा है, तो एक सौ बीस और एक सौ तीस के बीच में आ रहा है, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस और एक सौ तीस के बीच में है। देखिए तो एक सौ पच्चीस डिग्री हुआ, तो इसको लिखेंगे एक सौ पच्चीस डिग्री। तो एक सौ पच्चीस डिग्री नब्बे से अधिक है और एक सौ अस्सी से कम है, तो इसको कहेंगे अधिक कोण। इसको क्या कहेंगे? अधिक कोण। इसको क्या कहेंगे? अधिक कोण। अब घ में, तो घ में।